मुख्यमंत्री ashok गहलोत की अध्यक्षता में शनिवार को मुख्यमंत्री कार्यालय में हुई राज्य मंत्रिमंडल की बैठक में कैबिनेट ने राज्य राजस्थान न्यायिक सेवा नियम 2010 के नियम 12 एवं नियम 17 में किए संशोधन संबंधी प्रस्ताव का अनुमोदन किया। अब इस संशोधन के पश्चात राजस्थान न्यायिक सेवा में भी राज्य की अन्य सेवाओं के लिए विद्यमान प्रावधानों के अनुरूप अधिकतम आयु सीमा में छूट का लाभ मिल सकेगा। राजस्थान न्यायिक सेवा संशोधन नियम 2018 के अनुसार राजस्थान न्यायिक सेवा में सामान्य वर्ग के लिए न्यूनतम आयु सीमा 23 से घटाकर 21 वर्ष तथा अधिकतम आयु सीमा 35 से बढ़ाकर 40 वर्ष करने को मंजूरी दी गई। इसी प्रकार अधिकतम आयु सीमा में सामान्य वर्ग के दिव्यांगजन को 10 वर्ष, अन्य पिछड़ा वर्ग के दिव्यांगजन को 13 वर्ष तथा अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति के दिव्यांगजन को आयु सीमा में 15 वर्ष की छूट देने का निर्णय को मंजूरी दी गई है। इसके साथ ही राजस्थान न्यायिक सेवा में अति पिछड़ा वर्ग को एक प्रतिशत आरक्षण देने का निर्णय भी किया गया है। मुख्यमंत्री ashok गहलोत ने शनिवार देर रात मुख्यमंत्री कार्यालय में स्वाइन फ्लू की स्थिति और रोकथाम को लेकर स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों के साथ उच्च स्तरीय समीक्षा बैठक की। उन्होंने Jaipur, जोधपुर, Kota, Udaipur और बारां जिले में सामने आए स्वाइन फ्लू के ज्यादा मामलों के बाद इन जिलों पर विशेष ध्यान देने के निर्देश दिए। साथ ही प्रभावित जिलों में रोकथाम और जागरूकता के लिए विशेष अभियान चलाए जाने के निर्देश भी दिए। इस मौके पर चिकित्सा मंत्री डॉक्टर रघु शर्मा भी मौजूद रहे। बैठक में सवाई मानसिंह मेडिकल कॉलेज के प्रधानाचार्य डॉक्टर सुधीर भंडारी ने Jaipur में स्वाइन फ्लू की स्थिति और इसकी रोकथाम के लिए की गई तैयारियों की जानकारी भी दी। उन्होंने बताया कि एसएमएस अस्पताल में स्वाइन फ्लू की जांच और इलाज की सुचारू व्यवस्था 24 घंटे उपलब्ध है। मुख्यमंत्री ने सर्दी के मौसम को देखते हुए सभी अस्पतालों और प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों में सभी दवाइयों की उपलब्धता सुनिश्चित करने के भी निर्देश दिए। उन्होंने कहा कि सभी चिकित्सा संस्थानों में आवश्यक मेडिकल स्टाफ भी हर समय उपस्थित रहे।